पिछली कुछ कड़ियों में हमने नासिरुल मुल्क नामक अमीर की चर्चा की थी। वह kandhar का रहने वाला था और अत्यंत साधारण पृष्ठभूमि से तरक्की करता हुआ मुगल दरबार में अमीर का पद पा गया था। उसका वास्तविक नाम पीर मोहम्मद खां था। Humayun के जीवन काल में जिस समय Beram khan kandhar का गवर्नर हुआ करता था, तब यही पीर मोहम्मद खां kandhar के एक छोटे से मदरसे में गरीब विद्यार्थी की हैसियत से पढ़ाई किया करता था। जब मुल्ला पीर मोहम्मद खां की पढ़ाई पूरी हो गई, तब वह पेट की भूख से परेशान होकर Beram khan के दरबार में पहुंचा और उससे प्रार्थना करने लगा कि मुझे किसी मदरसे में मुल्ला नियुक्त किया जाए ताकि मैं अपने परिवार का गुजारा कर सकूं। Beram khan ने उस पर रहम खाकर उसे मुल्ला बना दिया। इसके बाद मुल्ला पीर मोहम्मद खां कभी कभी Beram khan के दरबार में आकर उससे मिला करता था। Beram khan ने उसकी प्रतिभा से प्रसन्न होकर उसे अपना वकील नियुक्त कर दिया। इसके बाद मुल्ला पीर मोहम्मद खां Beram khan की छाया की तरह Beram khan के साथ रहने लगा। जब Beram khan अकबर का संरक्षक बना तो मुल्ला पीर मोहम्मद भी अकबर के निकट आने लगा। अकबर और मुल्ला पीर मोहम्मद की आयु में कुछ ही सालों का अंतर था, इसलिए दोनों एक दूसरे से मित्रवत व्यवहार करने लगे। अकबर ने मुल्ला पीर मोहम्मद खां को अपने दरबार में कुल मुख्तार नियुक्त कर दिया तथा उसे नासिरुल मुल्क की उपाधि देकर मुल्क और माल के सब काम नासिरुल मुल्क के ऊपर छोड़ दिए। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो अकबर ने नासिरुल मुल्क को अपना राजस्व मंत्री नियुक्त कर दिया। कुछ ही समय में नासिरुल मुल्क अपने आप को खान खाना Beram khan के बराबर समझने लगा और गाहे बगाहे Beram khan की हुक्म उदूली करने लगा। Beram khan ने नासिरुल मुल्क को समझाने का प्रयास किया, किंतु नासिरुल मुल्क बादशाह की नज़दीकी के कारण खान खाना Beram khan से मुंहजोरी करने पर उतारू हो गया। इससे वह खान खाना के निशाने पर आ गया।
मुल्ला पीर मोहम्मद खां अर्थात नासिरुल मुल्क भी मुगल राजनीति की हवा खाकर पक्का शातिर बन चुका था। इसलिए उसने बैराम खां की परवाह नहीं की तथा बैराम खां को नीचा दिखाने के लिए बुर्ज अली और मुसाहिब बेग नामक दो सुन्नी मुसलमानों को मरवा दिया और उनकी हत्या के लिए बैराम खां को जिम्मेदार ठहराकर बैराम खां को बदनाम करने लगा। बुर्ज अली और मुसाहिब बेग किसी समय अवध के हाकिम अली कुली खां के कर्मचारी थे, किंतु इन दिनों बैराम खां की खिदमत में रहते थे तथा दोनों ही बैराम खां के मुंह लगे हुए थे। बैराम खां को लगा कि बुर्ज अली और मुसाहिब बेग की हत्या की साजिश में न केवल नासिरुल मुल्क शामिल था, अपितु स्वयं अकबर भी शामिल था। उन्हीं दिनों बैराम खां ने kabul के हाकिम मुनीम खां के साथ मिलकर गजनी के हाकिम जलालुद्दीन महमूद और उसके भाई मसूद का कत्ल करवाया था, जो मरहूम बादशाह Humayun के मुंह लगे कर्मचारी हुआ करते थे। एक तरह से यह अकबर पर सीधा हमला था, किंतु अकबर बैराम खां से कुछ नहीं कह सका। इस घटना का उल्लेख हमने पिछली कड़ी में विस्तार से किया था। कुछ दिनों बाद नासिरुल मुल्क बीमार पड़ा तो बैराम खां उसे देखने के लिए उसके निवास पर गया। नासिरुल मुल्क के तुर्की दरबान ने खान खाना को महल के दरवाजे पर ही खड़ा रहने के लिए कह दिया और स्वयं नासिरुल मुल्क को खबर करने के लिए महल के भीतर गया। खान खाना इस बेअदबी से बहुत झल्लाया। जब नासिरुल मुल्क को अपने दरबान की बेवकूफ़ी की सूचना मिली तो वह दौड़ा दौड़ा आया और बहुत निहोरे करके खान खाना को घर के अंदर ले गया। खान खाना तो नासिरुल मुल्क के घर में चला गया, किंतु नासिरुल मुल्क के नौकरों ने खान खाना के साथ आए अधिकारियों को महल के बाहर ही रोक लिया, जिससे वे भी चिढ़ गए। जब खान खाना नासिरुल मुल्क से मिलकर बाहर आया तो उसके आदमियों ने नासिरुल मुल्क के नौकरों के व्यवहार की शिकायत की। इस पर खान खाना नाराज होकर अपने ठिकाने पर चला गया और वहां से एक पत्र नासिरुल मुल्क को भिजवाया। खान खाना ने लिखा कि जब तू kandhar में हमसे मिलने आया था तो एक गरीब विद्यार्थी था। हमने तुझे बढ़ावा देकर इस ऊंचे ओहदे पर पहुंचाया, मुल्ला से अमीर बनाया, मगर तू ओछे पेट का आदमी निकला, जल्दी से अफर गया।
हमें तुझसे ऐसे ऐसे फसाद होने का डर है जिनका इलाज हम मुश्किल से कर सकेंगे। इसलिए बेहतर है कि तू कुछ दिन के लिए अपने कंबल में पांव समेट कर बैठ जा और अपने नक्कारा, निशान वगैरह और अपनी अमीरी और घमंड के सामान हमें सौंप दे तथा अपना मिजाज दुरुस्त कर ले, जिसमें तेरा और दुनिया का फायदा है। खान खाना बैराम खां का पत्र पाकर नासिरुल मुल्क का खून जम गया। उसने भयभीत होकर अपना नक्कारा, निशान और अमीरी के सब राजकीय चिन्ह खान खाना को भिजवा दिए। इस पर भी बैराम खां के चुगलखोर नौकरों को चैन नहीं आया और उन्होंने बैराम खां को उल्टा सीधा भड़काकर नासिरुल मुल्क को कैद करके बयाना के दुर्ग में भिजवा दिया। हालांकि नासिरुल मुल्क इस समय बादशाह का मित्र था, किंतु अकबर उसे दिल्ली से बाहर जाने से नहीं रोक सका। नासिरुल मुल्क भी समझ गया था कि अब मुगल सल्तनत से उसका दाना पानी उठ गया है, इसलिए उसने बादशाह के पास अर्जी भेजकर मक्का जाने की अनुमति मांगी। जब नासिरुल मुल्क की अर्जी मंजूर हो गई तो वह राजपूताना होते हुए गुजरात के राधनपुर कस्बे में पहुंचा। वहीं पर नासिरुल मुल्क को मिर्जा शरफुद्दीन हुसैन और अहमद खां नामक दो मुगल अमीरों की चिट्ठियां मिली कि जहां पहुंचा हो वहीं ठहर जाए और देखता रहे कि आगे क्या होता है। इस पत्र को पाकर नासिरुल मुल्क राधनपुर से पुनः राजपूताना की ओर मुड़ गया तथा रणथंभौर के पास झायन के घाटे में आ गया। जब बैराम खां ने यह सुना कि नासिरुल मुल्क वापस आ रहा है तो खान खाना ने अपने आदमी नासिरुल मुल्क को पकड़ने के लिए भेजे। नासिरुल मुल्क किसी तरह जान बचाकर अकबर के पास भाग आया। जब उसने आप बीती कहानी अपने मुंह से अकबर को सुनाई तो अकबर कांप उठा। अकबर को अपना भविष्य अंधकारमय दिखाई देने लगा। बादशाह के विश्वस्त अमीर चुन चुन कर मारे जा रहे थे और बैराम खां के आदमी शान से सिर उठाए हुए घूमते थे, लेकिन बादशाह होते हुए भी अकबर कुछ करने की स्थिति में नहीं था। अबुल फजल ने इस पूरे प्रकरण में नासिरुल मुल्क को पूरी तरह निर्दोष तथा बैराम खां को दोषी बताया है।
अबुल फजल के अनुसार Beram khan ने झैन के पास नासिरुल मुल्क को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद नासिरुल मुल्क का कोई इतिहास नहीं मिलता कि उसका क्या हुआ। अगली कड़ी में देखिए, पुरुष प्रेमी के वियोग में मुगल सेनापति शाह कुली खां दरवेश बन गया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।